नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल examaddaforstudy पर। आज की बड़ी खबर है, बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है। बाईस हज़ार सीटों से आज की सबसे बड़ी खबर है। शिक्षक भर्ती की खुशखबरी आ गई है। सत्ताईस हज़ार TGT PGT 2022 विज्ञापन की सूचना है। चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर जी ने बयान दिया है नई TGT PGT सत्ताईस हज़ार पदों को लेकर। इन सभी खबरों के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी दी जाएगी। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल examaddaforstudy सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती जुड़ी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है। उसी कड़ी में आज दो महत्वपूर्ण जानकारी है आप सभी मित्रों के लिए, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो आप लोग अंत तक जरूर वॉच कीजिएगा बिना वीडियो स्किप किए हुए। तो दोस्तों, जैसा आप सभी देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर आज हजारों छात्रों ने जबरदस्त धरना प्रदर्शन दिया विक्की खान जी के नेतृत्व में। उसके बाद जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर जी हैं, उनका बयान आ गया है। आप सभी को बयान जरूर सुनना चाहिए। उससे पहले मित्रों कि जिस तरीके से आप लोगों ने अपना सपोर्ट दिया माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में ज़बरदस्त तरीके से आज लगभग देखा जाए मित्रों तीन से चार घंटे ज़बरदस्त तरीके से धरना प्रदर्शन हुआ। उसके बाद अंततः नवल किशोर जी ने अपना बयान जारी कर दिया है। क्या बयान में कहा है आप लोगों को जरूर सुनना चाहिए। तो दोस्तों, आज की जो प्रेस विज्ञप्ति है उसमें है, आज दिनांक 20 दिसंबर को प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान और अनिल उपाध्याय के नेतृत्व में सैकड़ों प्रतियोगी छात्रों ने चयन बोर्ड पर धरना दिया तथा विभिन्न मांगों को लेकर उप सचिव श्री नवल किशोर से मुलाकात की। वार्ता के प्रमुख बिंदु निम्नवत हैं, जो इस प्रकार है। विज्ञापन वर्ष 2016 तथा विज्ञापन वर्ष 2021 का सभी विषयों का समायोजन 30 दिनों के अंदर संपन्न कर लिया जाएगा, ऐसा श्री नवल किशोर जी ने कहा है। चयन बोर्ड का प्रयास है कि आचार संहिता लगने से पूर्व ही नया विज्ञापन जारी कर दिया जाए। तो नवल किशोर जी ने कहा है कि जो आचार संहिता है उससे पहले ही आप सभी का विज्ञापन आ जाएगा सत्ताईस हज़ार पदों पर। प्रवक्ता हिंदी विज्ञान विज्ञापन वर्ष 2021 का संशोधित परिणाम एवं संशोधित पैनल एक सप्ताह के अंदर जारी कर दिया जाएगा। और चौथी जो प्रमुख मांगे थी, विज्ञापन वर्ष 2016 तथा विज्ञापन वर्ष 2021 की प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति में सभी नियुक्ति में अभी समय लगेगा। प्रदर्शनकारियों में कृपा शंकर, निरंकारी सिंहासन सिद्ध, अनिल कुमार, दिनेश सिंह, ज्योति वर्मा, कल्पना पांडे, सारिका तिवारी, गोविंद मिश्रा, मदन कुमार, आशीष सिंह, प्रभाकर आदि सैकड़ों छात्र उपस्थित रहे। तो मित्रों, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन पर बोर्ड पर जो आज ज़बरदस्त तरीके से धरना प्रदर्शन हुआ, उसके बाद नवल किशोर जी ने कहा है कि जो विज्ञापन है आचार संहिता से पहले जारी कर दिया जाएगा। यानी मित्रों, इसी महीने के लास्ट तक विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। जो अधियाचन मांगने का पोर्टल है मित्रों 20 तारीख तक है, यानी आज तक आज तक खुला हुआ था। उसके बाद मित्रों, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को सभी जिलों से अधियाचन पहुँच चुक पहुँच चुका है। अब कल से इसका जो डेटा है, डाटा है, उसका बनाया जाएगा। उसके बाद ही संभवतः दिसंबर के लास्ट तक विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद जो 2021 की बात की जाए, 2016 की बात की जाए, समायोजन की बात की जाए, जो प्रतीक्षा सूची वेटिंग लिस्ट जारी की गई थी, उन सभी का समायोजन का जिक्र किया गया है नवल किशोर जी के द्वारा कि अगर सीटें रिक्त रहती है तो सबका समायोजन कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, जो आज का धरना प्रदर्शन रहा वो सफल रहा विक्की खान जी के नेतृत्व में। दोस्तों, जैसा आप सभी जानते हैं, अब बात करते हैं सबसे बड़ा मुद्दा बाईस हज़ार सीटों को लेकर, आरक्षण मुद्दे को लेकर। तो आरक्षण मुद्दे को लेकर उत्तर प्रदेश में इस समय गहमा-गहमी मचा हुआ है। जो हमारे भाई बहन हैं, निरंतर सरकार के समर समक्ष अनशन जारी रखे हुए हैं। तो उसमें से कुछ अभ्यर्थी जो हैं भूख हड़ताल पर थे, जिनका तबीयत अचानक बिगड़ गया, उनको आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। तो उसके बाद मित्रों, अभी तक भी कोई भी इस पर डिसीजन निकल कर सामने नहीं आया। कल माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय से एक ट्वीट आया कि जो प्राइमरी शिक्षक भर्ती है उसमें ज़बरदस्त तरीके से जो सरकार ने उपलब्धि हासिल की है, बहुत अच्छे तरीके से विज्ञप्ति को पूरी की गई है, उनका जो रटा रटाया बयान रहता वही जारी किया गया है। और बेसिक में छात्रों का जो संख्या बढ़ा है वो रिकॉर्ड तोड़ बढ़ा है। तो मित्रों, जब छात्रों की संख्या रिकॉर्ड तोड़ बढ़ी है तो विज्ञापन भी जल्द से जल्द प्राइमरी में शिक्षक भर्ती का जारी करना चाहिए। अगर जब छात्र बढ़ते हैं तो मित्रों, जो अध्यापकों की संख्या रहती है वो भी बढ़नी चाहिए। लेकिन जो सरकार है इसको ताला मारकर बैठ गई कि विज्ञापन हम जारी करें या ना जारी करें। लेकिन मित्रों, जिस तरीके से आप लोगों के समक्ष तेईस दिसंबर को महाधरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया इको गार्डन पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, और दूसरी तरफ बाईस हज़ार सीटों का बात किया जाए तो मित्रों, बाईस जो आपके 22 दिसंबर को महाधरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया है। आप लोग अधिक संख्या में एस सी आर टी पानी की टंकी के नीचे जरूर पहुंचिएगा। और जो प्रत्यावेदन की बात की जाए तो मित्रों, प्रत्यावेदन आप लोग देते रहिए। और जो आप लोगों का संख्या बल है वो काफ़ी डिपेंड, काफ़ी मायने रखता है कि आप लोग क्या चाहते हैं कि बाईस हज़ार सीटें जुड़ जाए या नहीं। लेकिन मित्रों, इसके लिए आप लोगों की जो संख्या बल होनी चाहिए सैकड़ों में नहीं होनी चाहिए। पहला नंबर मित्रों, सैकड़ों में नहीं होनी चाहिए। जो आपकी संख्या बल है, कम से कम अगर आप लोग बाईस हज़ार सीटें, छब्बीस हज़ार सीटें जुड़वाना चाहते हैं तो कम से कम छब्बीस हज़ार सीट, छब्बीस हज़ार जो उपस्थिति वहाँ पर अनिवार्य चाहिए। लेकिन आप लोग 260 लोग उपस्थित रहेंगे 160 लोग उपस्थित रहेंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इससे सरकार जो वहाँ पर एलआईयू की टीम आती है वो सर्वे करके जाती है, देखती है कितने बच्चे प्रेजेंट हैं, उसी हिसाब से सरकार भी अपना स्टैंड लेती है। तो मित्रों, जब 22 तारीख को जो महाधरना प्रदर्शन है उसमें आप लोग जो संख्या बल है कम से कम छब्बीस हज़ार सीटें आप लोग मांग कर रहे हैं कि छब्बीस हज़ार सीटें जुड़ जाए, तो आप लोगों की संख्या जो है छब्बीस हज़ार होनी ही चाहिए। तो मित्रों, जो आप लोगों का जायज़ मांग है वो ज़रूर पूरा होगा, चाहे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आप लोग सीटें जो जुड़वाने का बात कर रहे हैं, चाहे आरक्षण मुद्दे की बात की जाए, तो जिस तरीके से सीटों को लेकर मित्रों फर्जीवाड़ा भी सामने आ रहा है कि हज़ारों जो सीटें हैं वो किस तरीके से फर्जीवाड़ा के भेंट चढ़ गई हैं। और साथ में जो आप लोगों का बाईस हज़ार का मुद्दा है, कुछ अभ्यर्थी कह रहे हैं कि नहीं सर छब्बीस हज़ार सीटें जुड़नी चाहिए, तो छब्बीस हज़ार सीटें जुड़ने के लिए आप लोग जो संख्या बल है लगभग छब्बीस सौ होनी चाहिए। लेकिन तमाम ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अभी तक घर में पड़े हुए हैं। यहाँ तक जो जब से धरना प्रदर्शन स्टार्ट हुआ था आज तक लगातार कंटिन्यू बने हुए हैं, लेकिन कुछ लोग अभी तक आज तक घर में पड़े हुए हैं, बेड के साथ में बेड के साथ में चिपके हुए हैं, जैसे फेविकोल होता है वैसे चिपके हुए हैं, लेकिन उठकर आज तक धरना प्रदर्शन में नहीं गए। उनसे हम कहना चाहते हैं, घर में पड़े रहने से आपके शरीर में दीमक लग जाएंगे, तो आप लोग बाहर निकलिए और अपने हक की लड़ाई के लिए सरकार के समक्ष स्टैंड होइए और जो आप लोग का जायज़ मांग है वो ज़रूर पूरा होगा। ऐसी मित्रों कोई भी मांग है जो पूरा ना हो सके। देखिए किसानों का जो आंदोलन है कितने दिन चला, एक साल अट्ठाईस दिन चला। उसके बाद अंततः जो वर्तमान की हटी केंद्र सरकार है इसको भी झुकना पड़ा और प्रधानमंत्री जी को हाथ जोड़कर माफ़ी मांगना पड़ा कि हमने जो तीनों कानून लाया था वो कानून किसानों के लिए, युवाओं के लिए, जो काश्तकार हैं उनके लिए बहुत ही, जिस तरीके से उन्होंने किसानों भाइयों ने कहा कि अगर एक कानून लागू हो जाता तो हमारी ज़मीन किस हिसाब से छीन ली जाएगी, पूंजी पूंजीपतियों को दे दी जाएगी, अंततः सरकार को लेना पड़ा अपना। वैसे ही जो आप लोगों का जायज़ मांग है उसको सरकार को ज़रूर पूरा करना होगा। अंत तक जुड़े रहने के लिए हमारे सभी सम्मानित साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।